परिचय हर दिन रमा की माँ दो लीटर दूद खरीदती है लेकिन आज रात के खाने पर कुछ महमान आने वाले हैं तो उन्हें दही जमाना है इसलिए उन्होंने मिल्क बूच से चार लीटर दूद खरीदा है लिक्विड यानी तरल चीजों को हम कैसे मापते हैं आईए इस पार्ट में हम आज यही जानेंगे आओ सीखें क्षमताओं की तुल ना करना क्षमताओं का मापन करना क्षमता रमा बाग में खेल रही थी उसने खेल के मैदान में तीन गड़े देखे उसने उन्हें पानी से भरने का फैसला किया गड़ा नमबर एक पाँच मग पानी से भर गया गड़ा नमबर दो में साथ मग पानी आया और गड़ा नमबर तीन तीन मग पानी से भर गया क्या आप बता सकते हैं इन में से सबसे बड़ा गड़ा कौन सा है? जी हाँ, गड़ा नंबर दो सबसे बड़ा गड़ा है बर्तनों की क्षमता रश्मी अपने जग में एक इलास पानी डालती है ये कुछ ऐसा लगता है जब रवी अपने जग में एक गिलास पानी डालता है तो वो कुछ ऐसा लगता है रश्मी को लगता है कि उसे जग को भरने के लिए लगभग दो गिलास पानी डालना होगा जबकि रवी को लगता है कि उसे अपना जग भरने के लिए एक गिलास पानी की जरूरत पड़ेगी क्या आप बता सकते हैं कि किस के जग में ज्यादा पानी आता है जी हाँ, आपने सही कहा रश्मी के जग में ज्यादा पानी आता है बोतलों की क्षमता एक ही आकार के दो घड़े मौझूद है नियामा और नसीम को पानी से दोनों घड़े भरने होंगे वो अपनी बोतलों की मदद से इन घड़ों को भरते हैं नियामा का घड़ा 16 बोतल पानी से भर जाता है लेकिन नसीम का घड़ा 8 बोतल पानी से ही भर जाता है तो हम ये कह सकते हैं कि नियामा की बोतल में नसीम की बोतल के मुकाबले आधा पानी ही आता है तुलना राम पिकनिक पर आया है उसे प्यास लगी वो एक दुकान पर गया और उसने एक लीटर पानी वाली बोतल खरीदी इस बोतल में एक लीटर पानी आ सकता है दुकान पर अलग-अलग शमताओं वाली दूसरी बोतलें भी थी इस बोतल में आधा लीटर पानी है और उस बोतल में दो लीटर पानी है लीटर शब्द का इस्तेमाल किसी तरल की ख्षमता को दर्शाने के लिए किया जाता है. अब हम पानी को इस बोतल से एक बर्तन में डालेंगे. हमने ये देखा है कि एक लीटर पानी से ये बर्तन नहीं भर रहा है. यानि इस बरतन में एक लीटर से अधिक पानी आता है इसी तरह इस बोतल से इन बरतनों में पाने डालिए इन में भी एक लीटर से ज़्यादा पानी आता है मापन आईए अब एक लीटर की बोतल से इस बरतन में दूद डालते हैं हमने ये देखा है कि बोतल में अब भी दूद बचा हुआ है इसका मतलब ये है कि इस बर्तन में एक लीटर से कम दूद आता है इसी तरह इस बर्तन में भी एक लीटर से कम दूद आता है एक लीटर में एक हजार मिलिलीटर होते हैं इसका मतलब है कि 1000 मिली लीटर से 1 लीटर बनता है मिली लीटर को ML भी लिखा जा सकता है हमने क्या चर्चा की? किसी बर्तन की क्षमता तरल की वह मात्रा होती है जो उसमें आ सकती है लीटर शब्द का इस्तेमाल तरल की क्षमता को मापने के लिए किया जाता है एक लीटर बराबर है 1000 मिली लीटर के या 1000 मिली लीटर बराबर है एक लीटर के